नमस्कार, आप देख रहे हैं News Aapka। आज हम बात करेंगे कि नक्सलियों द्वारा क्यों लोगों की पुलिस मुखबिरी के आरोप में हत्या कर दी जाती है। कल मैंने आपको दिखाया था कि सोनवा थाना क्षेत्र के नचलदा गांव में नक्सलियों द्वारा एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई। वो बाजार में अपने बाइक से आया हुआ था, जिसे नक्सलियों ने पकड़कर पहले खूब मारपीट की और उसे कुछ दूर लेकर लोंजो सड़क किनारे कनपट्टी में जो है गोली दाग दी गई। एक गोली उसके सर पर, एक गोली उसके कंधे पर लगी। मौके पर उसकी मौत हो जाती है। पुलिस द्वारा शव को बरामद कर लिया गया, उसकी पहचान भी कर ली गई है। उसका नाम बुधलाल सुरीन था, पिता टुसु सुरीन, गांव सेजांग कोचा कुड़िया का रहने वाला था। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उसकी हत्या नक्सलियों ने पुलिस मुखबिरी के आरोप में की है, क्योंकि वो पहले नक्सलियों के लिए भी काम कर रहा था। उनके लिए जंगलों तक राशन और अन्य तरह की जो है सामग्री पहुंचाने का काम कर चुका था। यानी नक्सलियों के संपर्क में काफी लंबे समय से वो था, मगर नक्सलियों को उसके गतिविधि पर कुछ समय से शक होने लगे थे और उसी के आधार पर उसकी हत्या कर दी जाती है। इस हत्याकांड के बाद पुलिस ने हार्डकोर नक्सली चमन, अमित मुंडा, सालुका कायम और अन्य साथियों पर जो है एफआईआर दर्ज किया है सोनवा थाने में। आपको मैंने दिखाया था कि नक्सलियों द्वारा एक पोस्टर जारी किया गया था जिसमें खून का बदला खून, मार का बदला मार ऐसा लिखा हुआ था। और कोल्हान बंदी के तुरंत बाद एक व्यक्ति की हत्या होने से पूरे इलाके में दहशत फैल गई है, सनसनी फैल गई है। अभी नक्सली जो है काफ़ी ज़्यादा बौखलाए हुए हैं और जिस भी लोगों पर उनको शक हो जाता है उनको सीधे मौत के घाट उतार देते हैं। नचलदा और लोंजो इलाके में पहले भी माओवादियों ने कई लोगों की हत्या जो है कर चुके हैं, या कोई नया मामला नहीं है। या दोनों इलाके में नक्सलियों का आतंक और खूनी खेल काफ़ी लंबे समय से चल रहा है। नचलदा गांव में 2016 में एक आदिवासी महिला जयंती तिसुम की नक्सलियों ने हत्या कर दी। 2019 में नचलदा गांव के ही मुंडा लखन हेम्ब्रोम की नक्सलियों ने हत्या की। जिस सड़क मार्ग लोंजो में बुधलाल सुरीन को जो है गोली मारी गई, उसी लोंजो गांव में जो है 2016 में धानसी जपूता और लोबो लोहरा की जो है हत्या नक्सलियों ने की थी। एक साथ दो लोगों की हत्या उस समय नक्सलियों ने किया था। इस तरह से नक्सलियों ने अब तक चाईबासा जिले के नक्सल प्रभावित इलाकों में सैकड़ों लोगों की निर्मम तरीके से हत्याएं जो है वो कर चुके हैं। कुछ महीने पहले की अगर हम बात करें, जनवरी महीने 2024 की, तो जराईकेला थाना क्षेत्र के समठा गांव के रहने वाले नेल्सन भेंगरा की नक्सलियों ने हत्या कर दी थी। नेल्सन भेंगरा की अगर हम बात करें तो वो नक्सलियों के संपर्क में था, उनके लिए भी काम कर चुका था और उसकी हत्या हो जाती है। उसी महीने 31 जो है जनवरी 2024 को बुरु रायका के रहने वाले जुड़ू सिरका की नक्सलियों ने हत्या की। जितेन लांगुरी जो कि बंदा बेड़ा का रहने वाला था, उसकी हत्या भी 23 फरवरी 2024 को नक्सलियों ने की। 11 दिसंबर 2023 को नक्सलियों ने टेबो थाना क्षेत्र के रहने वाले कमल पूर्ति की भी हत्या कर दी। नक्सली अक्सर गला रेत कर या फिर गोली मारकर हत्या कर देते हैं और ये हत्याएं सिर्फ और सिर्फ पुलिस मुखबिरी के नाम पर कर दी जाती है। हत्या की लिस्ट जो है वो काफ़ी लंबी है और मैं ये सारे उन लोगों के आज नाम बताऊंगा जिनकी हत्याएं जो है अब पुलिस मुखबिरी के आरोप में नक्सलियों ने कर दी है। मगर उससे पहले मैंने जो ग्रामीणों से बातचीत की, कई लोगों से जानकारियां जो है इकट्ठा की और उसके अनुसार नक्सलियों से जुड़ी कई बातें निकलकर सामने आई है, जिससे मुझे ये पता चला है कि नक्सली अक्सर अपने जरूरतों की पूर्ति के लिए कई लोगों को अपने संगठनों से जोड़कर काम पर रखते हैं।
वही लोग उन तक जो है जंगलों में राशन से लेकर हर ज़रूरत की चीज़ें पहुंचाते हैं। एक तरह से नक्सलियों के लिए वे दिन रात काम में लगे रहते हैं। आज भी कई ऐसे गांव के सैकड़ों लड़के हैं जो नक्सलियों के साथ संपर्क में रह रहे हैं, मिलिशिया सदस्य के तौर पर काम करते हैं। गांव में वे लोग सामान्य जीवन जीते हैं, मगर जरूरत पड़ने पर नक्सलियों की भरपूर मदद करते हैं। नक्सलियों के लिए जो है मददगार बनना कई बार मजबूरी होती है लोगों के लिए। कई बार लालच की वजह से लोग जो है संगठन से जुड़ जाते हैं और काम करते हैं। जो भी व्यक्ति एक बार नक्सलियों के साथ जुड़कर काम करने लग जाता है, उसके ऊपर हर तरफ से खतरा मंडराने लगता है। पुलिस के तरफ से तो खतरा होता ही है, नक्सलियों के तरफ से तो एकदम सीधे तौर पर कहा जाए तो जान का खतरा होता है। माओवाद संगठन की जो है उसकी गोपनीयता उसकी एक मजबूत आधार माना जाता है और जहां भी जब कभी भी उसकी गोपनीयता भंग हो होने लगती है और एक जो है बड़ा नुकसान उसी से पहुंचता है। जैसे हाल के दिनों में आपको देखने को मिला होगा, मुठभेड़ में काफ़ी ज़्यादा नक्सली मारे गए, एक बड़ा नुकसान नक्सलियों को हुआ, एक बड़ा झटका नक्सलियों को मिला। अपनी गोपनीयता को बरकरार रखने के लिए हमेशा उनके लिए जो काम कर रहे लोगों को जो है संगठन से वे जोड़ कर रखना चाहते हैं, किसी को भागने नहीं देना चाहते हैं, ना जाने देना चाहते हैं। कोई भी आदमी एक बार संगठन से जुड़ने के बाद जो है वो आसानी से संगठन नहीं छोड़ सकता है, एक सुकून वाला जीवन नहीं जी सकता है, उसके ऊपर मौत का साया हमेशा मंडराता है। यूँ तो नक्सलियों द्वारा ये जो है दावा किया जाता है कि जान मारने से पहले तीन बार उसको चेतावनी दी जाती है, मौका दिया जाता है, मगर कई हत्याएं हो चुकी है, मगर ये दावा, ये सच्चाई शायद ही अब तक पता चल पाया है। आपने देखा होगा कि किस तरह से नक्सली जंगलों में सैकड़ों संख्या में टिफिन बम लगाते थे। आखिर उतनी ज़्यादा मात्रा में टिफिन उन तक पहुंचता कैसे होगा? कहीं ना कहीं उनके लिए जो काम करते हैं और वही लोग जब काम करने से मना कर देते होंगे या फिर काम छोड़ना चाहते होंगे तो फिर उन्हें पुलिस मुखबिरी बताकर जो है उनकी हत्या कर दी जाती है। ऐसे कई लोगों का कहना है। नक्सलियों द्वारा अनगिनत हत्याएं अब तक कर दी जा चुकी है। उसके विषय में मैंने एक पुलिस अधिकारी से बातचीत की तो उनका कहना था कि हम ये बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि कोई भी ग्रामीण की जो है नक्सलियों की जानकारी हम तक पहुंचाए, क्योंकि पुलिस मुखबिरी के शक में कई लोगों की हत्या नक्सली कर देते हैं। हम अक्सर लोगों को कहते हैं कि नक्सलियों की जानकारी हमें ना दें, बस हम यही चाहते हैं कि नक्सली ग्रामीणों की हत्या करना बंद कर दें, क्योंकि एक हत्या से एक व्यक्ति नहीं मरता बल्कि पूरा परिवार उसका उजड़ जाता है। अब आपको मैं चाईबासा जिले में नक्सलियों द्वारा की गई हत्याओं को बताऊंगा। 2016 में हलमाद गांव टेबो थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है, उसमें दो लोगों की हत्या नक्सलियों ने की, जिसका एक का नाम गालूपूर्ति, दूसरा का नाम सामूपूर्ति था। 2017 में गुदरी थाना के बंदोकुबा गांव के सोमापूर्ति और बिरसा की हत्या नक्सलियों ने की। और वहीं पर 2017 में ही माओवादी कमांडर जोसेफ अंगरिया के बड़े भाई, जो कि संगा जटा का रहने वाला था, भीमसेन अंगरिया, उसकी हत्या नक्सलियों ने कर दी। और इस तरीके से देखा जाए तो ज़्यादातर हत्याएं नक्सली जो समर्थक होते हैं उनकी भी जो है वो ज़्यादातर हत्याएं हो जाती है।
मेलपी गांव के बागुन बोदरा। 2019 में जो है नचलदा गांव के ग्रामीण मुंडा लखन हेम्ब्रोम की हत्या हुई। 2020 में मुर्गा और बकरी के व्यापार करने वाले ग्राम भालूरंगी थाना सोनवा राजकिशोर गोप की हत्या हुई। वहीं वर्ष 2019 में ही डेरवा निवासी पूर्व माओवादी समर्थक छोटे दुरसुली और दिलबर भेंगरा की हत्या हुई। 2020 में ही रेंगड़ा हातू गांव के रहने वाले राशन डीलर बजाय मुंडारी की हत्या कर दी गई। 2020 में ही छठा नागरा के जो है क्षेत्र के पोंगा गांव के सोरई बांदे की हत्या माओवादियों ने कर दी। 22 दिसंबर 2021 में थाना गोइलकेरा गितिलिपि निवासी बस चालक प्रेम सुरेन की हत्या हुई। 29 दिसंबर 2021 में ही गांव पालू हासा, जो कि गोइलकेरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है, वहां के रहने वाला एक वनकर्मी बोराम लुगुन की भी हत्या नक्सलियों ने कर दी। 10 जून 2022 को पासूबेड़ा निवासी धानसर सुरीन की भी हत्या हो गई। दिसंबर के महीने में कदाबुरु के रहने वाले डोम चक्की की हत्या नक्सलियों ने निर्मम तरीके से कर दी। जनवरी 2023 को अपने ही माओवादी समर्थक तुम्बाहाका निवासी प्रताप हेम्ब्रोम की हत्या जन अदालत लगाकर नक्सलियों ने कर दी। पूर्व माओवादी समर्थक चारों पूर्ति, जो कि पंता गांव का था, उसकी भी हत्या माओवादियों ने कर दी। जो नक्सलियों के लिए काम किया, जो उनके लिए जो है काम कर कर जो है उनका समर्थक था, उन्हीं की हत्या नक्सलियों द्वारा कर दी जाती है। ऐसे कई मामले में जो है ज़्यादातर देखने को मिले हैं। तो क्या कह सकते हैं हम इस पर? हम क्या अपने ही लोगों की हत्या नक्सली करते हैं? क्या अपने ही लोगों की संगठन हत्याएं कर देते हैं? ये भी बड़ा सवाल है। उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस को राजाबासा के रहने वाले पूर्व माओवादी समर्थक अर्जुन सुरन की भी हत्या नक्सलियों ने कर दी। उसी के तीन दिन बाद रेंगड़ा हातू के वैद्य सुपाई मतकम की हत्या नक्सलियों ने कर दी। उसी के कुछ दिन बाद कटम्बा निवासी कानूराम अंगरिया की हत्या हुई। उसी महीने फिर से सासालगल गांव के माओवादी समर्थक जुगसिंह अंगरिया की जो है हत्या हो गई। 2023 के अगस्त महीने में पांच लोगों की निर्मम तरीके से हत्या जो है नक्सलियों ने की और जिनकी हत्याएं हुई वे सभी पूर्व में माओवादियों के लिए काम करते थे और शक होते ही उनको जो है मौत के घाट उतार दिया गया। उसके फिर अगले महीने दिनांक 7 सितंबर 2023 को काशीजोवा के रहने वाले रिटायर फौजी सुखलाल पूर्ति उर्फ पलटन की भी हत्या मुखबिरी के आरोप में कर दी गई। तो आपने देखा कि किस तरीके से पश्चिम सिंहभूम का हर इलाका नक्सलियों के खूनी खेल से अब जो है वो रंग चुका है और ये हत्याएं कब बंद होगी और ये हत्याएं और भी बढ़ सकती है जब तक नक्सलियों को नुकसान पहुंचता रहेगा। ऐसे इस तरह के मामले देखने से हम कह सकते हैं। हमारे सूत्रों के हवाले से यह भी जानकारी मिली है कि नक्सल इलाके के गांव के मुंडा को भी ये चेतावनी दी गई है कि क्यों गांव के कैंप जो है लगने के लिए जो है जमीन दी गई। गांव के मुंडा भी कई कैंप में शरण लिए हुए हैं, क्योंकि ऐसे गांव में नक्सली कैंप लगना नहीं देना चाहते और इसीलिए मुंडा को भी धमकी दी गई है और कैंप के लिए जमीन ना दिया जाए अन्यथा अच्छा नहीं होगा, ऐसा कहा गया है। कई इलाके में ऐसी घटनाएं के बाद शाम होते ही सन्नाटा पसर जा रहा है। कोई नहीं जानता इस खूनी खेल में अगला नंबर किसका होगा। इतने ज़्यादा संख्या में लोगों की हत्या हो चुकी है कि ग्रामीण भी जो है नक्सलवाद से तंग आ चुके हैं। ऐसे कई ग्रामीणों का कहना था कि अब जो है हम नक्सलवाद नहीं चाहते हैं। इस नक्सलवाद के जंग में सबसे ज़्यादा क्योंकि नुकसान यहाँ के गरीब आदिवासियों को हुआ है। उन गरीब आदिवासियों को जान गंवानी पड़ी है जो अपनी रोजी रोटी के लिए सिर्फ और सिर्फ जंगलों पर आश्रित है, जंगलों का सहारा लेते हैं, किसी तरह से जो है गुजर बसर करते हैं, गरीबी में दिन काटते हैं, ना पहनने को अच्छे कपड़े होते हैं, ना खाने को सही से उपलब्ध अनाज होता है। ऐसे गरीबी, ऐसे हालात में सैकड़ों लोगों की जान जाना एक बड़ा सवाल है हमारे समाज के सामने। आखिर कब तक ये जाने जाएंगी? आखिर कब तक कोल्हान में इसी तरह से खून बहेगा? आखिर इस जंग का अंत कब होगा? ये एक बड़ा सवाल है। इन लगातार हो रही हत्या से इलाके में जो है दहशत तो बरकरार है ही, मगर नक्सलियों ने जो विश्वास पहले जीता था वो विश्वास वो खोते जा रहे हैं। नक्सली प्रभावित इलाकों के रहने वाले लोग नक्सलवाद को अब नहीं चाहते हैं। उनका कहना था कि सरकार उनको सुविधा दे, वो सारी चीज़ें मुहैया कराए जिससे वो सालों से वंचित हैं। कई लोग तो कैंप लगाने से अब जो है काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, इलाके में वो शांति चाहते हैं। और नक्सलियों के द्वारा ये जो भी जो है दावा किया जाता है कि वह आदिवासी के हितैषी हैं, वह जंगलों को बचा रहे हैं, मगर उसी आदिवासी गरीब परिवार का घर भी वह उजाड़ रहे हैं। अभी कई इलाके में सड़कें बनने हैं, मगर डर से काम जो है शुरू नहीं हो पा रहा है। सरकार पर बड़े बड़े सवाल जो है नक्सली करते हैं, मगर आदिवासियों के जीवन को बदलने की मुहिम वे क्यों नहीं करते, ये भी बड़ा सवाल है। क्योंकि वे ऐसा काम नहीं करते जिससे ग्रामीणों का भलाई हो, शांति हो, अमन हो, चैन हो, ऐसा वो क्यों नहीं करते। सरकार भी बड़ी बड़ी बातें करती है आदिवासी आदिवासी कर कर, नक्सली भी आदिवासियों की बात करती है, मगर आदिवासियों को ही सबसे ज़्यादा नुकसान पश्चिम सिंहभूम में हो रहा है। इस पर सभी को विचार करना चाहिए, विमर्श करना चाहिए। नक्सलियों के अपने अपने पक्ष हैं, पुलिस के भी अपने पक्ष हैं, और इसी में बीच में जो है आम जनता फंस चुकी है, पिस रही है और हर वक्त जो है उनकी जानें इस खूनी जंग में जा रही है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें News Aapka। इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट जानकारी आपको इस चैनल में मिलती रहेगी। धन्यवाद।